हेलो नमस्ते, welcome to ETC online. आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे class 10th NCERT की बुक का chapter number 9 madam rides the bus. इसमें हम लोग line by line explanation देखेंगे, साथ ही साथ जो हार्ड वर्ड्स आएंगे वो भी मैं आप लोगों को हिंदी में बताऊंगा। सो चलिए बिना किसी देरी के करते हैं आज का चैप्टर स्टार्ट। से एक गर्ल थी जिसका नाम था वैली अम्माई, जिसे शॉर्ट में बोला जाता था वैली। ये 8 इयर्स ओल्ड गर्ल थी और चीज़ों के बारे में बहुत ही ज़्यादा क्यूरियस रहती थी, यानी इसे हर एक छोटी से छोटी चीज़ को जानने की इच्छा रहती थी। उसका फेवरेट पास टाइम था अपने घर के दरवाजे पे खड़ी रहना और देखते रहना बाहर गली में क्या क्या चल रहा है। उसकी खुद की एज के उसके पास प्लेमेट्स नहीं थे, यानी खुद की एज के उसके फ्रेंड्स नहीं थे खेलने के लिए, और इसलिए वो बस गली में बाहर खड़े होकर देखा करती थी। जहाँ तक वैली की बात की जाए तो बाहर दरवाजे में खड़े रहकर स्ट्रीट में देखना उसे उतना ही ज़्यादा एंजॉयबल लगता था जितना दूसरे बच्चों को दूसरे गेम्स खेलना लगता था। स्ट्रीट में खड़े होकर बाहर देखना उसे बहुत सारे अनयूजुअल एक्सपीरियंस देता था। अनयूजुअल मतलब असामान्य, एक्सपीरियंस मतलब अनुभव उसे दिया करता था। सबसे ज़्यादा फैसिनेटिंग, फैसिनेटिंग मतलब होता है आकर्षक। वैली को सबसे ज़्यादा फैसिनेटिंग लगती थी वो बस जो उसके विलेज से पास वाले टाउन तक ट्रैवल करके जाती थी। ये हर एक आवर में उनकी गली से जाती थी, एक बार टाउन में जाती थी और एक बार वापस आती थी। बस की जब वो साइड देखती थी, मतलब जब वो बस को देखती थी जिसमें हर बार न्यू सेट ऑफ पैसेंजर्स होते थे, तो ये वैली के लिए अनएंडिंग जॉय था, यानी कभी ना खत्म होने वाला जॉय था। हर दिन वो बस को देखते रहती और धीरे-धीरे बस को देखते देखते उसके माइंड में एक छोटी सी विश जन्म लेने लग गई, यानी एक छोटी सी इच्छा जन्म लेने लग गई कि वो उस बस पे राइड करना चाहती थी, चाहे सिर्फ एक बार ही क्यों ना करे। ये उसकी विश, ये उसकी इच्छा धीरे-धीरे और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होती चली गई। लास्ट में जाके एक ओवरवेलमिंग डिज़ायर बन गई, मतलब एक ऐसी इच्छा बन गई जिसे अब वो दबा नहीं सकती थी। वैली बड़ी इच्छा लेकर उन लोगों की तरफ देखा करती थी जो बस में चढ़ते थे और बस से उतरते थे जब बस उनकी गली पे आकर रुकती थी, उनकी गली के कॉर्नर पे आकर रुकती थी। उनके जो फेसेस होते थे वो वैली की इस इच्छा को और ज़्यादा भड़का दिया करते थे। किंडल मतलब होता है लाइट अप कर देना। उस वैली की इच्छा, उसके सपने और उसकी उम्मीदों को और ज़्यादा भड़का दिया करते थे। अगर उसका कोई एक फ्रेंड बस में राइड करके आता और उसको टाउन में उसने जो कुछ देखा वो उसको बताना चाहता था, तो वैली इतनी ज़्यादा जेलस हो जाती कि वो बिल्कुल भी नहीं सुनती थी और इंग्लिश में चिल्लाती थी, प्राउड प्राउड। अब ना ही तो उसके फ्रेंड्स को और ना ही वैली को मतलब पता था इस वर्ड का, प्राउड वर्ड का मतलब पता था, लेकिन वो इसे एक स्लैंग के रूप में यूज़ किया करते थे, एक्सप्रेशन ऑफ डिसअप्रूवल के फॉर्म में, मतलब किसी भी बात के लिए डिसअप्रूव करने के लिए इस वर्ड को वो यूज़ किया करते थे। कई दिनों तक, कई महीनों तक वैली बड़े ध्यान से सुनती उन लोगों के बीच के कॉन्वर्सेशन जो उसके पड़ोसी होते थे या वो लोग जो बस में रेगुलर ट्रैवल किया करते थे, उनकी बातों को बड़े ध्यान से सुनती और इधर उधर के छोटे मोटे क्वेश्चन भी पूछ लिया करती थी।
इस तरीके से उसने बस के बारे में थोड़ी सी डिटेल्स इकट्ठा कर ली थी। अब वो डिटेल्स बस के बारे में क्या क्या थी कि जो टाउन था वो उनके विलेज से सिक्स माइल्स की दूरी पर था और वन साइड का जो किराया लगता था वो लगता था थर्टी पैसे, जो कि लगभग कुछ भी नहीं है। ऐसा उसने एक अच्छे कपड़े पहने हुए आदमी से सुना था, मतलब एक सूट बूट पहने हुए आदमी को कहते हुए सुना था कि वन साइड का किराया थर्टी पैसे है, जो कि कुछ भी नहीं है। लेकिन जहां तक वैली की बात की जाए, जिसे इतना पैसा तो कभी-कभी किसी मंथ में ही देखने को मिलता था, वो भी किसी किस्मत से ही देखने को मिलता था। और टाउन का जो ट्रिप था उसमें लगते थे 45 मिनट्स। अगर वो टाउन में जाती है और अगर अपनी सीट पे ही बैठी रहती है और दूसरा थर्टी पैसे अगर वो दे देती है तो वो वापस घर पे आ सकती है सेम बस में। इसका मतलब अगर वो वन ओ क्लॉक पे आफ्टरनून बस लेती है तो टाउन में वो पहुंच जाएगी वन फोर्टी फाइव पे और फिर वापस घर पे आ जाएगी लगभग टू फोर्टी फाइव के आसपास आ जाएगी, क्योंकि बस बीच में फिफ्टीन मिनट्स का ब्रेक भी लेगी। इस तरीके से उसके माइंड में आइडियाज़ चलते रहते हैं और वो इन आइडियाज़ को कैलकुलेट करती है, रीकैलकुलेट करती है, प्लान करती है और रीप्लान करती है। फिर एक दिन जब दोपहर की बस उस गांव के पॉइंट को छोड़ने वाली थी और मेन हाईवे पे टर्न लेने ही वाली थी, उसी समय एक छोटी सी आवाज़ सुनाई देती है चिल्लाते हुए, बस रोको, बस रोको। और एक छोटा सा हाथ ऊपर उठता है कमांड करते हुए, इशारा करते हुए, ऑर्डर देते हुए। अब बस धीरे हो जाती है और रेंगने लग जाती है और कंडक्टर अपना सिर बाहर निकालता है दरवाजे की तरफ और बोलता है, जल्दी करो, बताओ किसे चढ़ना है बस में, जल्दी बताओ। वैली चिल्लाते हुए बोलती है, अरे मैं हूँ, मैं हूँ जिसको बस में चढ़ना है। अब जो बस है वो पूरी तरह से रुक चुकी थी। कंडक्टर बोलता है, अच्छा तुमने तो ऐसा नहीं बोला। हाँ हाँ, वैली बोलती है, हाँ हाँ मैंने बोला है और मुझे टाउन में जाना है। वैली बस के बाहर खड़ी हुई ये सारी बातें बोलती है और मेरे पास पैसा भी है, और वो कंडक्टर को कुछ कॉइन्स दिखाती है। ठीक है ठीक है, कंडक्टर बोलता है, ठीक है ठीक है, लेकिन पहले तो तुम्हें बस में चढ़ना पड़ेगा। और कंडक्टर अपना हाथ आगे निकालता है वैली की हेल्प करने के लिए, लेकिन वैली बोलती है, नेवर माइंड, कोई बात नहीं, मैं अपने आप बस में चढ़ सकती हूँ, आपको मेरी हेल्प करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब जो कंडक्टर था ये भी एक जोली सॉर्ट ऑफ नेचर था, मतलब खुश मिजाज जिंदा दिल आदमी था। बोलता है, अरे अरे गुस्सा मत हो मेरी अच्छी मैडम, और चलो यहाँ पे आपके लिए एक सीट है एकदम सामने की तरफ, हर कोई साइड में हो जाओ, मैडम को रास्ता दो आने के लिए। अब ये दिन का स्लैक टाइम होता है। स्लैक टाइम मतलब जब दिन में ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं होती और सिर्फ छः या सात पैसेंजर होते हैं बस में। ये सारे के सारे वैली को देख रहे होते हैं और कंडक्टर के साथ में हंस भी रहे होते हैं। वैली भी थोड़ी शर्मिंदा हो जाती है और हर किसी की नज़रों को बचाते हुए वो चुपचाप से खाली सीट पे जाती है और वहीं पे जाके खाली सीट पे जाके वो बैठ जाती है। कंडक्टर फिर आता है और फिर पूछता है, अच्छा मैडम आप बैठ गए तो अब हम चलें? स्माइल करते हुए पूछता है और फिर विसल बजाता है दो बार और बस एक गर्जना करते हुए, रोड मतलब दहाड़ की आवाज़ के साथ आगे बढ़ती है। ये एक नई बस थी और इसके बाहर की तरफ एकदम चमकदार, ग्लीमिंग मतलब शाइन करता हुआ, एकदम चमकदार वाइट कलर का पेंट किया हुआ था, जिसपे कुछ हरी धारियां भी बनी हुई थी साइड में। अंदर की तरफ सिर के ऊपर की जो बार थी, सिर के ऊपर का जो डंडा था वो बिल्कुल चांदी की तरह चमक रहा था, यानी एकदम नई बस थी।
वैली के बिल्कुल सामने की तरफ जो विंडशील्ड था, यानी बस का जो सामने वाला शीशा था, उसके ऊपर एक ब्यूटीफुल क्लॉक लगी हुई थी। सीट भी एकदम सॉफ्ट और लग्जूरियस थी। वैली हर एक चीज़ को अपनी आंखों से निगल जाना चाहती थी, यानी हर एक चीज़ को अपनी आंखों में बसा लेना चाहती थी कि क्या पता बाद में उसे कभी इस बस में राइड करने का मौका मिला, मिले या ना मिले। लेकिन जब वो बाहर देखने की कोशिश करती है तो वो क्या देखती है कि उसे बाहर का नज़ारा नहीं दिख रहा, क्योंकि विंडो के लोअर पार्ट पे एक कैनवस लगा हुआ था, मतलब एक पर्दा लगा हुआ था, इसलिए वो सीट पे खड़ी हो जाती है और बाहर झांकने लग जाती है। बस अब एक नहर के किनारे से जा रही थी। रोड बहुत ही ज़्यादा नैरो थी, मतलब सकड़ी थी। एक तरफ नहर थी और उसके आगे की तरफ पाम ट्रीज थे, ग्रासलैंड थे, मतलब घास के मैदान थे। दूर माउंटेन दिखाई दे रहे थे और नीला आसमान दिखाई दे रहा था। दूसरी तरफ एक बड़ा गहरा गड्ढा था और फिर कई एकड़ तक फैले हुए हरे भरे खेत दिखाई दे रहे थे, हरे हरे, जहां तक नजर जा रही थी हर जगह पे हमें हरियाली दिखाई दे रही थी। ओह, कितना शानदार ये तो नज़ारा था। अचानक एक आवाज़ आती है और वो चौंक जाती है। स्टार्टल मतलब होता है सरप्राइज हो जाना। वो आवाज़ बोलती है, सुनो बच्चे, तुम्हें इस तरीके से नहीं खड़े होना चाहिए, तुम नीचे बैठ जाओ। अब वैली नीचे बैठती है और ये देखती है कि ये कौन बोला। ये एक एल्डरली पर्सन था, यानी एक बुजुर्ग आदमी था जो वास्तव में उसके लिए कंसर्न था, उसके लिए परेशान था। लेकिन वैली अपने लिए इतनी अटेंशन देखकर खुद परेशान हो जाती है, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कोई उसको इंटरफियर करे। तो वैली बोलती है, बच्चा नहीं कहना अंकल, मैंने भी थर्टी पैसे दिए हैं हर किसी की तरह सवारी करने के लिए। अब कंडक्टर हंसता हुआ आता है, चाइम इन मतलब हंसता हुआ एंट्री करना। अरे सर, ये तो एक बहुत बड़ी मैडम है, आपको क्या लगा कि एक छोटी सी बच्ची अपना खुद का किराया दे सकती है और सिटी में अकेले ट्रैवल कर सकती है? अब वैली बड़े गुस्से से कंडक्टर की तरफ देखती है और बोलती है, मैं मैडम नहीं हूँ, याद रखना इस बात को, और हाँ, आपने अभी तक मुझे अपना टिकट भी नहीं दिया है। कंडक्टर बोलता है, हाँ हाँ मुझे याद है। उसकी नकल उतारते हुए बोलता है, हाँ हाँ मुझे याद है। हर कोई हंसने लग जाता है और धीरे धीरे वैली भी इस लाफ्टर को ज्वाइन कर लेती है, यानी वो भी हंसने लग जाती है। कंडक्टर एक टिकट को पंच करता है, मतलब टिकट में छेद करता है और वैली को हैंड ओवर कर देता है और बोलता है, आराम से बैठो और कंफर्टेबल हो जाओ। जब आपने टिकट के पैसे दिए हैं, सीट के लिए पैसे दिए हैं, तो आप खड़े क्यों? वैली को ऐसा कंडक्टर बोलता है। वैली बोलती है, मैं इसलिए खड़ी हूँ क्योंकि मैं खड़े रहना चाहती हूँ, और वो वापस खड़ी हो जाती है। लेकिन अगर तुम खड़ी रहोगी तो हो सकता है जब बस एक शार्प टर्न ले या किसी गड्ढे पर टकराए, किसी ब्रेकर पर टकराए, तो तुम गिर जाओगी। इसलिए हम चाहते हैं बेटा कि तुम बैठ जाओ। बच्चा नहीं बोलना अंकल, मैं बता देती हूँ आपको। अब की बार वैली बहुत ही ज़्यादा इरिटेट होते हुए बोलती है और बोलती है, आठ साल की हूँ मैं, बच्चा नहीं बोलना मुझे। कंडक्टर बोलता है, ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स, मैं भी कितना बेवकूफ़ हूँ, ओ my God, आठ साल की हो तुम तो बहुत बड़ी हो। अब बस रुकती है और कुछ नए पैसेंजर्स इस बार बस में चढ़ जाते हैं। कंडक्टर थोड़ी देर के लिए बिजी हो जाता है और वैली को लगता है कि कहीं उसकी सीट उससे छिन ना जाए, इसलिए वो लास्ट में बैठ जाती है।
अब एक बुजुर्ग औरत आती है और वैली के बिल्कुल बगल में आके बैठ जाती है और उससे पूछती है, बेटा क्या तुम अकेले जा रही हो? वैली को ये लेडी बहुत ही रिपल्सिव फील होती है। रिपल्सिव मतलब जो हमें बिल्कुल भी पसंद ना आए। उसके ईयर लोब्स में इतने बड़े बड़े होल हो रखे थे, दूसरा उसने इतनी गंदी इयररिंग्स पहन रखी थी और उसमें से पान मसाले की बदबू भी आ रही थी, वो पान मसाला जिसे ये औरत चबा रही थी। और ऐसा लग रहा था कि इस पान मसाले का जो जूस है वो किसी भी समय उसके लिप्स से, उसके होठों से बाहर निकल जाएगा, मतलब उसके होठों से बाहर एक पिचकारी निकल जाएगी पान मसाले की। ओह, ऐसे कोई इंसान से कोई कैसे सोशिएबल हो सकता है। वैली थोड़े डिसप्लेजर के साथ में, यानी थोड़ी नफरत के साथ में बोलती है, हाँ हाँ मैं अकेले ट्रैवल कर रही हूँ और मेरे पास टिकट भी है। कंडक्टर फिर आ जाता है और कंडक्टर बोलता है, हाँ हाँ ये टाउन में जा रही है, इसके पास थर्टी पैसे का एक टिकट भी है। वैली बोलती है, अरे तुम अपने काम से मतलब क्यों नहीं रखते? और साथ ही साथ वैली हंस भी जाती है और कंडक्टर भी हंसने लगता है। लेकिन जो वुमेन होती है ये अपनी ड्रिवल मतलब होता है बकवास, ये अपनी बकवास को कंटिन्यू रखती है और बोलती है, लेकिन इतने छोटे बच्चे के लिए अकेले ट्रैवल करना क्या सही है? बेटा तुम जानती हो तुम वास्तव में टाउन में कहाँ पे जा रही हो, कौन से स्ट्रीट में तुम्हें जाना है, हाउस नंबर वगैरह ये सारी चीज़ें क्या तुम्हें पता है? वैली बोलती है, आपको मेरे बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं अपना ध्यान खुद रख लूँगी। और वो वापस अपना फेस घुमा लेती है विंडो की तरफ और बाहर देखने लग जाती है, बाहर के नज़ारे देखने लग जाती है। ये वैली की फर्स्ट जर्नी थी, पहली उसकी यात्रा थी। कितने केयरफुल और पेनस्टेकिंग इलेबोरेट प्लान्स बनाए थे, यानी कितने ज़्यादा सावधानीपूर्वक और दर्द भरे उसने प्लान्स बनाए थे इस जर्नी के लिए। कितनी कंजूसी से उसने उन पैसों को सेव किया था, खुले पैसों को जो उसके पास आया करते थे। अपनी हर एक लालसा, टेम्पटेशन मतलब लालसा, अपनी हर एक लालसा को रोक कर, वो लालसा जो पेपरमेंट, टॉयज, बलून और इसी तरह की चीज़ें खरीदने के लिए हुआ करती थी। लास्ट में जाके वो सिक्सटी पैसे बचाई लेती है। और ये कितना डिफिकल्ट था, स्पेशली उस दिन जब गांव में मेला लगा हुआ था। उसके मन में कितनी ज़्यादा इच्छा हो रही थी मैरी गो राउंड पे झूलने की, मतलब गोल चक्री वाले झूले पे झूलने की कितनी ज़्यादा उसके मन में इच्छा हो रही थी। उसके पास पैसे भी थे लेकिन फिर भी वो अपनी इच्छा को सप्रेस कर लेती है, अपनी इच्छा को दबा लेती है। लास्ट में उसके पास इतना पैसा अब आ चुका था कि वो बस में ट्रैवल कर सकती थी। अब उसकी अगली प्रॉब्लम थी घर से बाहर निकलना, और वो भी उसकी मम्मी को बिना बताए। लेकिन उसने इसे तो बिना किसी परेशानी के लिए मैनेज कर लिया। हर दिन लंच के बाद उसकी मम्मी सोने के लिए जाती थी लगभग एक बजे से चार बजे तक। वैली इसी ही आवर को यूज किया करती थी एक्सकर्जन के लिए। एक्सकर्जन मतलब होता है घूमना। वैली इन्हीं टाइम को यूज किया करती थी, जब उसकी मम्मी सो जाया करती थी तब भी वैली इधर उधर घूमने के लिए जाया करती थी और बाहर दरवाजे में खड़े रहकर इधर उधर देखा करती थी, या फिर कभी-कभी तो वो गांव में भी चली जाया करती थी इसी टाइम में। आज भी इसी टाइम को उसने यूज किया था अपने गांव से बाहर जाने के पहले एक्सकर्जन पे, मतलब गांव से पहली बार बाहर निकलने के टाइम को इसी में उसने यूटिलाइज किया था।
अब बस जाती है एकदम खाली मैदान की तरफ, एकदम तेज़ी से निकलती है एक छोटे से हैमलेट के पास से। हैमलेट मतलब होता है सब अर्बन एरिया, यानी जैसे हम उपग्राम भी बोलते हैं। और एक वे साइड शॉप के पास से अब बस निकलती है। वे साइड शॉप मतलब हाईवे पे जो साइड में शॉप्स बनी रहती है उसके पास से अब बस निकलती है। कभी-कभी किसी पॉइंट पे तो ऐसा लगता था कि जैसे बस उसके सामने आने वाले किसी व्हीकल को गॉबल अप कर जाएगी, यानी खा ही जाएगी, या कोई पेडेस्ट्रियन जो रोड क्रॉस कर रहा था उसको बस अब निगल ही जाएगी। लेकिन लो, किसी तरीके से ये स्मूथली पास हो जाती सारे ऑब्स्टिकल्स को पीछे छोड़कर। पेड़ पौधे उनकी तरफ भाग के आते थे, फिर वहां पे आके खड़े हो जाते थे। जैसे बस उनके पास में पहुंचती थी वहीं थोड़ी देर तक खड़े रहते और फिर रोड के दूसरी तरफ वो एकदम तेजी से निकल जाया करते थे। अचानक वैली आगे एक सीन देखती है और वो खुशी से तालियां बजाने लगती है। वैली क्या सीन देखती है? एक छोटी काव होती है जिसकी हवा में पूंछ उठी हुई रहती है। वो बहुत तेजी से बिल्कुल रोड के बीचों बीच में आगे आगे भाग रही थी, बिल्कुल बस के एकदम आगे आगे भाग रही थी। अब बस धीरे हो जाती है और रेंगने लग जाती है और ड्राइवर बहुत तेज तेज बार बार हॉर्न बजाने लगता है। जितनी ज़्यादा तेज ड्राइवर हॉर्न बजाता था उतना ही ज़्यादा ये एनिमल डर जाया करता था, यानी उतनी ही ज़्यादा ये गाय डर जाया करती थी और उतनी तेज़ी से उसके आगे भागा करती थी। बिल्कुल बस के आगे की तरफ ये गाय जल्दी जल्दी से तेज़ी तेज़ी से भाग रही थी। और ये सारा जो सीन था ये वैली को बहुत ही ज़्यादा फनी लगता है। वो हंसती है और इतना ज़्यादा हंसती है, हंसते हंसते उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। कंडक्टर आता है और बोलता है, अरे लड़की, क्या तुम आज ज़्यादा नहीं हंस ली? थोड़ा सा कल के लिए भी बचा के रख लो। लास्ट में गाय रोड से मूव ऑफ हो जाती है, यानी साइड में हो जाती है और अब बस एक रेल रोड क्रॉसिंग पे चली जाती है। दूर एक ट्रेन का धब्बा दिखाई देता है थोड़ी दूरी पर, जो पास में आता आता और ज़्यादा बड़ा होता जा रहा था। फिर वो बड़ी तेज़ी से पास से निकलता है क्रॉसिंग गेट से, एक ज़बरदस्त दहाड़ की और गड़गड़ाहट की आवाज़ करते हुए, जिससे कि पूरी बस हिल गई थी। फिर बस ट्रेन स्टेशन को भी पास कर देती है और वहां से वो सीधा एंटर करती है एक busy well layout shopping street में, यानी एक बिजी और सजी धजी शॉपिंग स्ट्रीट में। वहां से वो टर्न लेती है और एक आम रास्ते की तरफ एंटर करती है। थॉरोफेयर मतलब होता है आम रास्ता। कितनी बड़ी बड़ी और चमकदार दुकानें थी, कितने चमकदार डिस्प्लेस थे कपड़ों के और दूसरे सामानों के। मर्चेंडाइज मतलब होता है सामान के। कितनी ज़्यादा भीड़ थी यहाँ पे। वेल ये सारी चीज़ें देखकर बहुत ही ज़्यादा सरप्राइज हो जाते हैं। स्ट्रक डम मतलब होता है मुंह खुला का खुला रह जाना, सरप्राइज हो जाना। और वैली हर एक चीज़ को अपना मुंह खोलकर देखती रहती है, यानी सरप्राइज होकर देखती रहती है। फिर बस रुक जाती है, हर कोई बस से नीचे उतर जाता है वैली के अलावा। कंडक्टर बोलता है, अरे लड़की, क्या तुम बस से नीचे नहीं उतरोगी? तुम्हारे थर्टी पैसे से तुम सिर्फ यहीं तक आ सकती थी। वैली बोलती है, नहीं, मैं वापस सेम बस में जाऊंगी। और वो दूसरे थर्टी पैसे निकालती है अपनी पॉकेट से, कंडक्टर को हैंड ओवर कर देती है।
कंडक्टर बोलता है, क्यों, कोई बात होगी क्या? नहीं नहीं कोई बात नहीं है, बस मुझे तो बस की सवारी करनी थी, इतनी सी बात है। कंडक्टर बोलता है, अच्छा तो अब जब तुम यहाँ पे आई गई हो तो तुम यहाँ के नज़ारे नहीं देखना चाहती? वैली बोलती है, अरे मैं अकेले? नहीं नहीं मुझे तो बहुत डर लगता है। अब कंडक्टर वैली के जो बोलने का तरीका था इससे बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है और कंडक्टर बोलता है, अच्छा लेकिन तुम्हें यहाँ आने में तो डर नहीं लगा? वैली बोलती है, यहाँ आने में कैसा डर था, बस में बैठी और आ गई। कंडक्टर बोलता है, चलो तो फिर कोई नहीं, उस वाली स्टॉल पे चलते हैं और कुछ पीने के लिए ले लेते हैं, इसमें भी डरने की कोई बात नहीं है। वैली बोलती है, नहीं नहीं मैं ऐसा नहीं कर सकती, प्लीज़। कंडक्टर बोलता है, ठीक है तो मैं तुम्हारे लिए कोल्ड ड्रिंक लेकर आता हूँ। वैली इसमें भी मना कर देती है और बोलती है, नहीं नहीं मेरे पास पैसे नहीं है, बस मुझे आप अपना टिकट दे दो और बस। कंडक्टर बोलता है, अरे बेटा पैसे की चिंता मत करो, ये मेरी तरफ से ट्रीट होगी, तुम्हारे बिल्कुल पैसे नहीं लगेंगे। वैली एकदम फर्मली बोलती है, मतलब दृढ़ता से बोलती है, नहीं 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 प्लीज़ नहीं। कंडक्टर अपने कंधे उचकाता है और बोलता है ठीक है, और वो लोग इंतजार करते हैं जब तक कि बस की रिटर्न जर्नी का टाइम नहीं हो जाता। इस बार वापस ज़्यादा पैसेंजर्स नहीं थे, ज़्यादा सवारी बस में नहीं थी। कंडक्टर बोलता है, क्या तुम्हारी मदर तुम्हारा इंतजार नहीं कर रही होगी? कंडक्टर पूछता है जब उस गर्ल को टिकट देता है तब। नहीं नहीं घर पे मेरा कोई भी इंतजार नहीं कर रहा, वैली बोलती है। बस स्टार्ट हो जाती है और दोबारा वही शानदार नज़ारे देखने को मिलते हैं। वैली इस बार भी बिल्कुल भी बोर नहीं हुई थी और हर एक चीज़ को उसी एक्साइटमेंट के साथ में ग्रीट करती जा रही थी जो उसको पहली बार हुआ था। मतलब देखे हुए नज़ारे को भी दोबारा देख रही थी, लेकिन फिर भी बिल्कुल भी बोर नहीं हुई थी। अचानक उसे एक छोटी काव दिखाई देती है जो कि रोड के साइड में मरी हुई पड़ी थी। बिल्कुल उसी जगह पे मरी हुई पड़ी थी जहां किसी फास्ट मूविंग व्हीकल ने उसको टक्कर मार दी थी। वैली कंडक्टर से पूछती है, अरे ये तो वही काव है ना जो जब हम टाउन जा रहे थे तब हमें रास्ते में देखने को मिली थी। कंडक्टर अपना सिर हिलाता है और हाँ में जवाब देता है और इसी के साथ वैली बहुत ही ज़्यादा दुखी हो जाती है। अभी थोड़ी देर पहले ये कितना लवेबल और ब्यूटीफुल क्रीचर हमें दिखाई दे रहा था, कितना प्यारा और कितना सुंदर क्रीचर प्राणी हमें दिखाई दे रहा था थोड़ी देर पहले, और अभी इसने अपना पूरा आकर्षण खो दिया अपनी लाइफ के साथ में और कितना भयानक दिखाई दे रहा है और कितना डरावना लग रहा है ये जब वहां पे पड़ा हुआ है, जिसके पांव बाहर की तरफ फैले हुए हैं, जिसकी लाइफलेस आईज सिर्फ एक जगह पे घूर रही है, चारों तरफ खून ही खून पड़ा हुआ है। बस आगे बढ़ती है, लेकिन इस डेड काउ की जो मेमोरी होती है ये वैली को डरा रही होती है और उसके एंथुजियाज्म को कम कर देती है। डैम्पनिंग मतलब होता है कम कर देना। अब वो बाहर नहीं देखना चाहती थी और वो अपनी सीट से चिपकी हुई रहती है जब तक कि 3:40 पे बस उनके वापस गांव नहीं पहुंच जाती। 3:40 का टाइम इसलिए बताया गया है क्योंकि शायद उस काउ की वजह से इनकी बस डिले हो गई थी।
अब वो खड़ी हो जाती है, स्ट्रेच करती है, मतलब अंगड़ाई लेती है और फिर कंडक्टर की तरफ घूमते हुए वो बोलती है, अच्छा सर वापस मिलते हैं। कंडक्टर भी हंसते हुए जवाब देता है, ओके मैडम, जब भी आपको लगे बस में राइड करना है तो आ जाना और हमें ज्वाइन कर लेना, और हाँ आते समय किराया लाना मत भूलना। वैली हंसती है और बस से नीचे जम करके उतर जाती है। उसके बाद वो सीधा जाती है अपने घर की तरफ भागते हुए। जब वो घर में एंटर करती है तो वो दिखती है कि उसकी मम्मी उठ चुकी थी और वैली की एक आंट से बातें कर रही थी जो कि साउथ स्ट्रीट में रहती थी। ये आंट वास्तव में एक चैटर बॉक्स थी, मतलब बहुत ज़्यादा बोलती थी। एक बार अगर बोलने के लिए मुंह खोल लिया तो फिर अपना मुंह ये बंद कभी नहीं करती थी। अब वो आंट पूछती है वैली से, अच्छा तुम कहाँ थी जैसे वैली अंदर आती है? वो एकदम कैजुअली बोलती है बिना किसी रिप्लाई का एक्सपेक्टेशन किए। होता है ना ऐसे दो लोग ऐसे बात कर रहे होते हैं तो कोई तीसरा आ जाता है तो बस इससे पूछ लेते हैं, वो भी सिर्फ इसलिए कि बस पूछना होता है, बाकी बातों में ध्यान होता है उनका हमेशा। तो वैली सिर्फ स्माइल करती है और उसकी मदर और आंट वापस से अपनी बातों में लग जाती है। उसकी मदर बोल रही होती है आंट से, हाँ हाँ तुम सही हो, इस दुनिया में बहुत सारी चीज़ें होती है बाहर और हम हर एक चीज़ के बारे में कैसे जान सकते हैं, और अगर हमें पता भी चल जाए कुछ चीज़ों के बारे में तो भी हम लोग कुछ चीज़ों को तो समझ ही नहीं पाते हैं, है ना। वैली सांस लेते हुए बोलती है, हाँ हाँ। उसकी मदर बोलती है, क्या क्या बोला बेटा तुमने अभी? वैली बोलती है, कुछ नहीं, मैं तो बस आपकी उस बात से अग्री करी थी जिसमें आपने बोला कि दुनिया में बहुत सारी चीज़ें होती है हमारी नॉलेज के बिना। उसकी आंट बोलती है, ये अरे छोड़ो, बच्चों की बातें हैं, और देखो किस तरीके से हमारी बात में बीच में नाक घुसा रही है जैसे कि एक बड़ी औरत हो। वैली स्माइल करती है, मन ही मन स्माइल करती है। वो नहीं चाहती थी कि उसकी स्माइल के पीछे का मतलब वो समझ पाए, लेकिन वैसे इसका तो चांस भी नहीं था कि कोई उसकी स्माइल के पीछे का मतलब समझ सके। और इसी के साथ ये चैप्टर यहीं पे एंड हो जाता है। आई होप चैप्टर का line by line explanation आप लोगों को समझ में आएगा, साथ ही साथ इंटरेस्टिंग भी लगा होगा। तो इसी तरह के और मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए बने रहिए ETC online के साथ। नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए तब तक के लिए have a good day, take care, bye bye. जय हिंद, जय भारत, राधे राधे।